मंगलदेव राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं और ये 27 दिसंबर को रात्रि को राशि परिवर्तन करेंगे। वृश्चिक राशि को छोड़ के धनु राशि में प्रवेश कर रहे हैं। धनु राशि में आने के बाद मेष राशि वालों को क्या मिलेगा? मेष राशि, मेष लग्न की हम बात करेंगे। इन लोगों के जीवन में बहुत ही सकारात्मक परिणाम आएंगे। क्या क्या परिणाम आएंगे इसके विस्तार में चर्चा करेंगे। तो स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। मंगलदेव हमारे जीवन के अंदर ऊर्जा, शक्ति, ओज, क्रोध, हमारे काम करने की शक्ति, हमारे भाई, हमारे नौकरी, हमारे प्रिया, सभी के कारक मंगलदेव हैं और ग्रहों में ये सेनापति का दर्जा प्राप्त है। धनु राशि के अंदर ये आ रहे हैं। यहाँ से पहले, यहाँ आने से पहले ये वृश्चिक राशि में चल रहे थे, जो इनका खुद का घर है। तो सभी लोग कह रहे थे वृश्चिक राशि में खुद के घर में आने पे मंगल बहुत ही अच्छे परिणाम देंगे, परंतु ऐसा नहीं है। ये परिणाम अच्छा नहीं दे पाए थे क्योंकि ये शनि की दृष्टि से दृष्टि से, इस कारण से वो जो सभी भविष्यवाणियां थी कि मंगल अपने घर में आके बहुत अच्छा करेंगे, वो सिद्ध नहीं हुई, सफल नहीं हुई। एक्चुअल में मंगल जो अच्छा परिणाम देंगे वो अब देंगे जब ये आएंगे धनु राशि में, जब ये शनि की दृष्टि से हट जाएंगे और गुरु की दृष्टि के अंदर आ जाएंगे। यहाँ पे आके मंगल देव जो कि वृश्चिक राशि और मेष राशि के लॉर्ड हैं, तो मेष राशि वालों के बहुत ही अच्छा परिणाम ये देने वाले हैं। क्या क्या परिणाम देंगे ये जो आएंगे नक्षत्रों के हिसाब से हम इसमें चर्चा करेंगे कि ये 27 दिसंबर को आ रहे हैं और 18 जनवरी को शुक्रदेव भी यहाँ पे आ जाएंगे। स्टार्टिंग के 10 दिन तक ये अस्त भी रहेंगे। तो 5 फरवरी तक मंगलदेव यहीं पे धनु राशि में रहने वाले हैं। 41 डेज का ये ग्रह गोचर है, जिसमें ये 27 दिसंबर से लेके 14 जनवरी ये जो टाइम पीरियड है इसमें ये सूर्य के साथ रहेंगे। सूर्य ग्रहों का राजा है और मंगल है सेनापति। बहुत ही सुंदर राजयोग का निर्माण होएगा, बहुत ही अच्छा समय आपका चलेगा और वो टाइम पीरियड आप नोट कीजिए, 27 दिसंबर से स्टार्ट होके 14 जनवरी तक चलेगा। इसमें आपके भाग्य में वृद्धि होगी। भाग्य के बलबूते पर किस्मत के साथ देने के कारण आपके बहुत सारे कार्य होंगे जो आपने सोचे भी नहीं थे और आपके पराक्रम में भी वृद्धि होगी। साथ ही साथ आप काफी ऊर्जा से भरे हुए रहेंगे, एनर्जेटिक रहेंगे, जोश रहेंगे। इस जोश में अपना होश न खोएं और जोश को कैरियर के विकास में आप लगाएं तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। आप जॉब में हैं, आर्मी में है, पुलिस में है, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा समय है, क्योंकि मंगल इन सब के कारक होने के कारण आपको पद, मान, सम्मान अवश्य ही दिलाएंगे। इस समय आपको कोई पुरस्कार या कोई इनाम या कोई प्रमोशन भी मिल सकता है। तो 14 जनवरी तक का जो टाइम पीरियड है इसमें आप काफी कुछ अपने बलबूते पे प्राप्त करेंगे, क्योंकि आपके उत्साह और पराक्रम में वृद्धि है और आप में कार्यकुशलता भी बढ़ रही है।
मंगल आपके जीवन में भाई के भी कारक हैं, तो भाई से आपको लाभ की प्राप्ति होगी। ये गोचर काल इतना बढ़िया है कि जब लग्नेश आपके भाग्य भाव में आ रहे हैं तो आपके लिए ये मान के चलिए कि आपके कॉन्फिडेंस में बहुत जबरदस्त तरीके से वृद्धि होने वाली है। कुछ लोगों का अचानक शादी का योग भी बनेगा, जो विवाह करने के इच्छुक थे तो उनके विवाह के योग बनेंगे, क्योंकि लग्नेश के ऊपर गुरु की दृष्टि है और गुरु आपके चल रहे हैं लग्न के अंदर आपके शरीर में। तो बहुत ही अच्छा टाइम है। जिनके वैवाहिक जीवन में तनाव चल रहा था उनका वैवाहिक जीवन भी सुख में होने वाला है। कामकाज जो भी आप करते हैं, चाहे आप हाउस वाइफ हो, व्यापारी हो, नौकरी पेशा हो, दुकानदार हो, सभी व्यक्तियों के लिए, सभी मेष राशि के जातकों के लिए कामकाज की स्थितियां बड़ी जबरदस्त पक्ष में रहने वाली है। और आप अगर मन लगा के काम करें, इधर उधर आपने अगर अपना टाइम खराब नहीं किया तो ये आपको एक अच्छे मुकाम पे मंगल देव आपको लेके चले जाएगा। कुछ सावधानियां भी रखनी है जिसकी अभी मैं आगे चर्चा करूंगी। तो शादी के हिसाब से सही है, सभी कुछ आपको सुख सुविधाएं देने के लिए आ रहे हैं। स्वास्थ्य भी आपका इस समय बहुत ही बढ़िया रहेगा। ऐसा नहीं है कि कई बार ऐसा होता है कि गोचर तो बहुत अच्छा आ रहा है परंतु स्वास्थ्य नरम है तो वो स्वास्थ्य में परेशानी के कारण वो समय का उपयोग नहीं कर पाते हैं। आपके लिए ये अच्छी बात है कि आपका स्वास्थ्य भी बढ़िया रहेगा और आपने पूर्व में जो इन्वेस्टमेंट किया है उसका बहुत ही बढ़िया सुंदर परिणाम इस गोचर काल में आपको देखने को मिलेगा। भाई बहनों से फायदा, भाई बहनों से सहयोग, प्रॉपर्टी से संबंधित कोई भी विवाद भाइयों से चल रहा है तो इस गोचर काल का यूज आप उसे सॉल्व करने के लिए यूज कर सकते हैं, क्योंकि इस समय भाइयों से आपको प्रॉफिट होता हुआ दिख रहा है। जमीन जायदाद का सुख आपके बढ़ने वाला है, जमीन जायदाद के काम आपके होंगे। सभी मेष राशि वालों के लिए सुंदर योग बन रहा है भूमि भवन वाहन का, क्योंकि जमीन के कारक भी मंगलदेव है जो कि आपके भाग्य भाव में गोचर कर रहे हैं। बहुत ही सुंदर समय आपके लिए स्टार्ट हो रहा है जमीन जायदाद मकान फ्लैट के लिए। नौकरी जिनकी नहीं लग पा रही थी उनको नौकरी के प्रयास तेज करने चाहिए। इसी गोचर काल में आपकी नौकरी लग सकती है। जिनकी नौकरी पहले से लगी हुई है उनके नौकरी में पद मान सम्मान की प्राप्ति उनको होती हुई देखी जा सकती है। वैवाहिक जीवन तो सुखमय है ही, कुछ कर दिखाने के लिए ये बहुत ही सुंदर समय आपके लिए आया है। जो भी आप कुछ स्टार्टअप करना चाहते हैं अवश्य करें, इस गोचर का आप लाभ उठाएं। अभी तक आप कुछ करना चाह रहे थे, सोचते रहते थे, कर नहीं पा रहे थे, तो इस समय आप दृढ़ निश्चय होकर कदम उठाइए आगे। आपको परिवार का भी सहयोग मिलेगा और ग्रह नक्षत्र सितारों के साथ साथ गुरुदेव का आशीर्वाद भी आपको मिल रहा है। तो इस कारण से आपको कुल मिला के देखें तो आपके करियर के हिसाब से बहुत ही बढ़िया समय है। किस्मत के बलबूते आपके बहुत से कार्य होने वाले हैं। विदेशी यात्रा अगर आपकी है या विदेशी काम कारोबार है तो उसको आप थोड़ा सा स्थगित करके चलें। उसमें इतने एकदम से आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो एकदम से वहां कूदने से आप बचें।
ये जो गोचर है धनु राशि में जब सूर्यदेव आते हैं तो धनु राशि में आने के कारण आपके जितने भी प्रयास होंगे वो आपके सफल जाएंगे, यानी कि आप जो भी एफर्ट करेंगे आपके सकारात्मक ऊर्जा से वो सफल होने वाले हैं और आपकी उन्नति, प्रोग्रेस और ग्रोथ इस गोचर काल में देखने को सभी को मिलेगी। वह पेशेवर जीवन में भी आपकी उन्नति होगी, जो भी आपका बिजनेस है वहां आपकी ग्रोथ होती हुई दिख रही है। वर्क प्लेस पे भी आपको बहुत ही अच्छा माहौल मिलेगा, जिससे आपको भाग्य के बलबूते बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज मिलेगी आगे बढ़ने के लिए। कामकाज में मन भी लगेगा और साथ ही साथ सामाजिक रूप से भी आप काफी एक्टिव होने वाले हैं, किसी एनजीओ से भी जुड़ सकते हैं और समाज में आपका दबदबा कायम रहेगा। धनु राशि में सूर्य के साथ आने के कारण आपको इस गोचर के अंदर शुभ फल ज्यादा प्राप्त होंगे। बस आप क्रोध करने से बचें, क्योंकि मंगल क्रोध का भी कारक है। पिता की राय से अगर आपने काम किया, पिता का सम्मान किया, तो ये समझ लीजिए आपके दिन दुगनी रात चौगनी उन्नति होगी। साथ ही साथ गुरु के मार्गदर्शन में रहें, आपको इस गोचर का श्रेष्ठ परिणाम मिलता हुआ दिख रहा है। गुरु यहाँ से इसकी सीधी दृष्टि आपके पराक्रम भाव पे है, तो आपके पराक्रम में वृद्धि होगी, आपके कार्यकुशलता में वृद्धि होगी और परिजनों की राय से, सलाह से आपने कार्य करा तो बहुत ही बढ़िया है। सुंदर राजयोग का निर्माण 27 दिसंबर से लेकर 14 जनवरी के बीच में चलेगा, जो आपको उन्नति देगा। गुरु की दृष्टि से आपको लाभ होएगा। इस गोचर काल का सबसे बढ़िया जो महत्वपूर्ण परिणाम आने वाला है वो ये है कि इस गोचर काल के अंदर मेष राशि वालों को गिफ्ट के अंदर कुछ चल चल या अचल संपत्ति प्राप्त हो सकती है, यानी कि प्रॉपर्टी उनको गिफ्ट के रूप में प्राप्त होने का योग प्रबल रूप से बना हुआ है और ये योग चलेगा 14 जनवरी तक। तो 14 जनवरी से पहले पहले आप अपने बड़े बुजुर्गों से संबंध बेहतर बना के चले। प्रॉपर्टी से संबंधित कुछ काम काज है तो उसको आप फाइनल इस गोचर काल में 14 जनवरी से पहले पहले कर ले। 7 जनवरी से लेके 1 फरवरी तक ये बुध के नक्षत्र में चले जाएंगे, तो बुध के नक्षत्र में जाने के कारण थोड़ी सी प्रॉब्लम आपके जीवन में आ सकती है। हालांकि 14 जनवरी तक का समय श्रेष्ठ है, क्योंकि सूर्य का आशीर्वाद इनको मिल रहा है और सूर्य का साथ मिल रहा है। स्टार्टिंग में ये नक्षत्रों के हिसाब से जब आखिरी के अंदर जाएंगे तो आखिरी के 5 से 7 दिन जो होंगे वो अपने मित्र नक्षत्र में चलेंगे, ये उत्तराषाढ़ा में, जो कि सूर्य का ही नक्षत्र है। तो स्टार्टिंग और एंड दोनों आपके लिए बहुत ही बढ़िया है। बीच का समय थोड़ा सा सावधानी के साथ व्यतीत करना है। कहाँ रखनी है सावधानी, अब उन सावधानियों की हम चर्चा करते हैं। पहला तो है उन युवक युवतियों को सावधानी रखनी है जो लव एंड रिलेशनशिप में चल रहे हैं, क्योंकि लव एंड रिलेशनशिप में विवाद आपको आगे होके बढ़ाना नहीं है और अगर विवाद उत्पन्न हो गया तो उसे जल्दी से जल्दी आप शांत कीजिए, ताकि आपको इस अंगारक योग का भी एक निर्माण हो रहा है, क्योंकि मंगल के पास तीन चार दृष्टियां तीन दृष्टियां होती है, तो चौथी दृष्टि राहु के ऊपर पड़ रही है। इसके कारण से थोड़ा सा प्रॉब्लम आपके लव एंड रिलेशनशिप में आ सकती है, वहां सावधानी रखें।
संबंधों को बेहतर बना के चले। विदेश में कहीं जा रहे हैं, अपने पार्टनर के संग जा रहे हैं, लव पार्टनर के संग विदेशी यात्रा कर रहे हैं, जन्म स्थान से इंडिया के अंदर भी आप यात्रा कर रहे हैं, तो आप इस यात्रा को टाल के चलेंगे तो बेहतर रहेगा। किसी भी प्रकार की एक लंबी दूरी की यात्रा आप करने से बचें। आप पूरे गोचर में एक उपाय अवश्य करें। उपाय की अब हम चर्चा करें, उससे पूर्व आपसे विनम्र अनुरोध है कि चैनल पे अगर आप मेरे न्यू व्यूअर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए मेरे चैनल को। तो गणेश आराधना से जुड़े रहे। गणेश जी का जो मंत्र है उसका जाप अवश्य ही करते रहे। ओम गण गणपते नमः, इस मंत्र का जाप करना, गणेश जी के 108 नामों का जाप करना आपको कई परेशानियों से मुक्ति दिलाएगा। साथ ही साथ प्रतिदिन हनुमान चालीसा के जाप करके आप मंगल के शुभ परिणामों को भोग सकते हैं। तो अवश्य करें ये उपाय और बने रहे चैनल पे। आपके जीवन में आयु, आरोग्य, ऐश्वर्य की वृद्धि होती रहे, इसी शुभकामना के साथ।